अस्सलाम वालेकुम। ब्राइट स्पार्क CSS academy के YouTube channel speak with knowledge पर आपको खुश आमदीद। general science and ability के इस लेक्चर में आज हम ऑब्जेक्टिव सेट फाइव को डिस्कस करेंगे और इसमें 1994 टू 2015 के जो क्वेश्चंस हैं उनको हमने स्टार्ट किया हुआ है करना। डिफरेंट टॉपिक्स को हमने डिस्कस किया प्रीवियस लेक्चर्स में। आज जो है हम एक टॉपिक को देखेंगे, organs हैं जो कि, और ये organs में डिफरेंट क्वेश्चंस जो हैं वो आ चुके हैं अभी तक, लाइक ब्रेन के ऊपर, heart, small intestine, stomach, eye वगैरह, ईयर, इस तरह से जो है एक एक दो दो क्वेश्चंस जो हैं वो पूछे जा चुके हैं। इसीलिए इन ट्वेंटी टू क्वेश्चंस को एक ही हेडिंग के अंडर मैंने इधर रखा है। फर्स्ट जो क्वेश्चन है organs के टॉपिक में वो ईयर पर है, और ईयर में कहते हैं कि shape of external ear is due to dash. जी, अभी आपने बताना है कि एक्सटर्नल ईयर की जो शेप है वो किस वजह से है और उस स्पेसिफिक पार्ट का नाम क्या है। ठीक है, तो ये आपने बताना है कि ईयर की जो शेप है एक्सटर्नल ईयर की वो कार्टिलेज की वजह से होती है, और कार्टिलेज की डिफरेंट टाइप्स हैं हमारी बॉडी में, ह्यूमन बॉडी में। ऑरिक्यूलर कार्टिलेज जो है वो स्पेसिफाइड होती है एक्सटर्नल ईयर के लिए। ठीक है, अभी ये जो ऑरिक्यूलर कार्टिलेज है ये इसको मैं याद करने के लिए आपको बता देती हूँ। ए यू आर आई, ये जो पहले चार इनिशियल्स हैं इनका मतलब होता है ऐसा पार्ट आपकी बॉडी में जो कि आपको सुनने में हेल्प आउट करे। ठीक है, तो ऑरी मीन्स के ऑडिटरी नर्व से ये वर्ड निकला है, तो आपने कार्टिलेज के लिए ऑरिक्यूलर का वर्ड इस्तेमाल करना है। ठीक है, तो आपको ये पता होना चाहिए कि ऑरिक्यूलर कार्टिलेज जो है ये बेसिकली शेप प्रोवाइड करती है एक्सटर्नल ईयर को। नेक्स्ट आपका जो क्वेश्चन है वो है the external surface of the stomach is covered by dash. Ji, external surface की बात की जा रही है, एक्सटर्नल मेम्ब्रेन की बात या लेयर की बात इधर नहीं की जा रही। ठीक है, सरफेस सरफेस की जब बात की जाती है तो आपने बताना होता है कि ऐसा पार्ट आपकी पूरी बॉडी की डर्म का, डर्म बोलते हैं लेयर को जिसके अंदर आपके जितने भी organs हैं बॉडी के वो इनक्लोज होते हैं। ठीक है, जो हायर एनिमल्स हैं उनके अंदर डर्म्स पाई जाती हैं, एपिडर्म। ठीक है, ठीक है, ये ट्रिप्लोब्लास्टिक होती है।
और उसकी डिफरेंट आगे से पार्टीशंस होती हैं। इधर आपका जो क्वेश्चन है उधर उन्होंने पूछा है कि वो पार्ट उसका क्या होता है, ठीक है। वो जो एक्सोडर्म है, एंडोडर्म है, मीजोडर्म है, मैं आपको बता रही हूँ उसकी थ्री पार्टीशंस होती हैं। उसका कौन सा ऐसा पार्ट है जिसके अंदर स्टमक जो है वो होता है, तो वो आपने बताना है विजरल पेरिटोनियम है वो, ठीक है। अभी ये जो विजरल पेरिटोनियम है ये एब्डोमिनल रीजन में पाई जाती है और जितने भी एब्डोमिनल organs होते हैं मस्कुलर, उसको ये अपने अंदर रखती है, ठीक है। ये प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है स्टमक को। उसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो हार्ट के ऊपर है और aorta is an organ of dash, ठीक है। अभी आपने बताना है कि एओर्टा जो है ये सब ऑर्गन किसका है, ठीक है। वैसे तो हार्ट एक ऑर्गन है और एओर्टा जो है वो सब ऑर्गन है, और ये कौन से सिस्टम का है ये आपने बताना है कि ये सर्कुलेटरी सिस्टम का है, ठीक है। सर्कुलेटरी सिस्टम बोलते हैं ऐसे सिस्टम को जो कि आपकी बॉडी में ब्लड को सप्लाई करता है। इसमें हार्ट, आपकी वेन्स, आर्टरीज, कैपिलरीज वगैरह सारा कुछ आ जाता है। और एओर्टा जो है ये आपके हार्ट का पार्ट है। इधर डायग्राम में आपको जो प्योर रेड कलर में ऊपर नज़र आ रहा है वेन एक, इसकी आगे से टू ब्रांचेज हैं और उनकी भी आगे से दो दो ब्रांचेज हैं, ठीक है। ये वेन्स आगे से जा रही हैं, इन्होंने आगे ब्रेन को और नीचे वाला जो पार्ट है आपकी बॉडी बॉडी का आर्म्स एंड लेग्स, उनको ब्लड सप्लाई करना है। तो ये इसका फंक्शन है। और ये जो एओर्टा है ये पार्ट किसका है, ये आपके सर्कुलेटरी सिस्टम का। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है which of the following is not a human organ. अभी ये ह्यूमन ऑर्गन सिस्टम जो है उसके करेक्टर्स को बारे में आपसे पूछा जा रहा है कि कौन सा ऐसा करेक्टर है जो कि ह्यूमन ऑर्गन सिस्टम में नहीं पाया जाता। तो वो आपने बताना इंटेग्यूमेंट्री जो पार्ट करेक्टर है वो नहीं है, ठीक है। इंटेग्यूमेंट्स का वर्ड जो है ये बेसिकली लेयर्स के लिए इस्तेमाल किया जाता है और आपके जितने भी मस्कुलर organs होते हैं उनके अंदर ये इंटेग्यूमेंट्स वगैरह जो हैं वो नहीं पाई जाती, इसीलिए ये भी जो आपका है ये ऑर्गन सिस्टम में नहीं पाया जाता। नेल्स वगैरह की बात अगर की जाए, हेयर्स वगैरह की बात की जाए तो वहाँ पर आप इसको कंसीडर कर सकते हैं, ये भी चीज़ आपने याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपकी लेग के ऊपर है, बोन्स के ऊपर है और ये आपको पता होना चाहिए। आपसे क्वेश्चन पूछा है कि लेग के अंदर कौन सी बोन है जो नहीं पाई जाती, तो वो आपने बताना ह्यूमरस है जो नहीं पाई जाती, ठीक है। अभी ये आप अगर नोट कर रहे हैं लेक्चर तो एक साइड पे लिख लें कि लेग के अंदर कौन सी बोन्स हैं, वो थ्री हैं, ठीक है, और आर्म में कौन सी हैं वो भी थ्री हैं। इधर डायग्राम में आपको जो दिखाया दिखाया जा रहा है फीमर, टीबिया एंड फिब्यूला, ये आपकी लेग की बोन्स हैं। सबसे बड़ी जो है वो फीमर है, उसके बाद वो टू में सब डिवाइडेड है टीबिया एंड फिब्यूला, ये लेग की हैं। इन कॉन्ट्रास्ट अगर आप आर्म की बोन्स की बात करें तो आर्म के अंदर थ्री टाइप्स की जो है वो बोन्स होती हैं इन द सेम वे, और वो कौन सी है, फर्स्ट ऑफ ऑल ह्यूमरस है, then after radius and ulna, ठीक है। तो ये आपको चार छः बोन्स के बारे में आपको बताया, femur, tibia, fibula, और ह्यूमरस, रेडियस, अल्ना। ठीक है, ये आपने सबको लिख लेना है, इनके ऊपर क्वेश्चन जो है वो अक्सर आता होता है। The elements required for the development of strong bones are, yes, इसे आपका, आप बखूबी वाकिफ़ होंगे। फास्फोरस एंड कैल्शियम जो है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है बोन्स की डेवलपमेंट के लिए। ठीक है, कैल्शियम की और फास्फोरस की अगर क्वांटिटी आपकी बॉडी में रिड्यूस हो जाती है तो आपको रिकेट्स वगैरह, उसके अलावा डिफरेंट डिजीज़ जो हैं वो देखने को मिलती हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन जो है वो है टैकीकार्डिया पे। टैकीकार्डिया जो है ये हार्ट से रिलेट करती है टर्म, और इसमें क्या होता है, ये एक ऐसी कंडीशन है जिसमें आपके हार्ट की जो एक्शन है या एक्टिविटी है वो बहुत ज़्यादा फास्ट हो जाता है। ठीक है, अभी ये जो फास्ट होता है इसमें क्या होता है कि आपका जो बीपी होता है वो एक नॉर्मल हालत से ऊपर चला जाता है, और उसके अलावा जो हार्ट बीट है उसके ऊपर बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट आता है। वो क्या आता है कि आप सबको पता होगा कि हार्ट बीट का जो रेट है नॉर्मल वो सेवेंटी टू है, लेकिन टैकीकार्डिया एक ऐसी कंडीशन है जिसमें इनएक्टिविटी आ जाती है आपके हार्ट की फंक्शनिंग में, और आपकी जो हार्ट बीट है वो पर हंड्रेड पर सेकंड जो है वो हो जाती है। ठीक है, एक मिनट में वो हंड्रेड पर चली जाती है, जो कि नॉर्मली सेवेंटी टू होती है। यस, नेक्स्ट ब्रेन के ऊपर क्वेश्चन है, ये बहुत इंपॉर्टेंट और आप सबको पता होगा, the most important organ of the human body is brain. ठीक है, अभी ऑप्शंस में आपको हार्ट भी प्रोवाइड किया जाएगा, स्टमक, किडनी, कुछ भी इसके साथ आपको दिया जा सकता है इसके कम्बिनेशन में, तो आपने ब्रेन ही बताना है। कुछ लोग हार्ट और ब्रेन में कंफ्यूज होते हैं, तो साइंटिफिक टर्म्स में अगर आप बात करते हैं तो मास्टर आर्गन जो है वो आपका ब्रेन ही कहलाया जाता है, इम्पोर्टेंट आर्गन भी आपके ब्रेन को ही कहा जाता है, हार्ट को आपने इधर नहीं ऐड करना। नेक्स्ट आपका जो क्वेश्चन है वो है cyanide acts as a poison by directly affecting the dash. अभी ये जो साइनाइड्स हैं ये ऐसे केमिकल कंपाउंड्स हैं जो कि आर्टिफिशियली अगर हम इंजेस्ट कर लें, इनका इंटेक कर लें बॉडी में, तो ये आपके डिफरेंट सिस्टम्स को इफ़ेक्ट करते हैं। ठीक है, उन सिस्टम्स के अंदर जो organs हैं उनको भी ये जो है वो उनकी फंक्शनिंग को डिस्ट्रॉय कर देते हैं, इनएक्टिविटी की तरफ ले जाते हैं। अभी ये करते क्या हैं ये मैं आपको रीज़न इसकी बता देती हूँ, ये भी इम्पोर्टेंट एक चीज़ है आपके लिए। वो ये है कि ये साइनाइड्स बेसिकली रिएक्ट करते हैं आपकी बॉडी के अंदर मौजूद जितनी भी ऑक्सीजन होती है उसके साथ और डिफरेंट कंपाउंड्स बना देते हैं। ठीक है, ये रेडिकल फॉर्म में कभी भी एग्जिस्ट नहीं करता साइनाइड, हमेशा अपने साथ दूसरी गैसेस को इन्वॉल्व कर लेता है और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो ऑक्सीजन है। ठीक है, अभी आपको पता है कि अगर बॉडी में ऑक्सीजन कम हो जाए तो रिस्पायरेटरी डिसऑर्डर्स वगैरह आ जाते हैं। ठीक है, रिस्पायरेटरी सिस्टम अगर इम्पेक्ट होता है यानी कि आपका सांस लेने का अमल, तो उससे आपका जो कार्डियक रेट है वो भी इम्पेक्ट करता है। ठीक है, कार्डियक का वर्ड आपकी हार्ट के लिए इस्तेमाल किया जाता है, तो आपने बताना है कि कार्डियक एंड रिस्पिरेटरी सिस्टम जो है वो साइनाइड की वजह से उनके ऊपर डायरेक्टली इफ़ेक्ट होता है। ब्रेन के ऊपर भी इसका इफ़ेक्ट होता है। अभी ये आपकी ऑप्शंस के ऊपर डिपेंड करता है कि उन्होंने पूछा है कि नहीं। आगे, आगे जो क्वेश्चन है, यस, ये भी एक बहुत इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन है। फ़नी बोन के बारे में पूछे आपसे, तो आपने ये बोन से कंफ्यूज नहीं होना कि ये शायद कोई बोन है उसका नाम फ़नी बोन है, नहीं, ये बेसिकली नर्व है। ठीक है, फ़नी बोन जो है आपकी एल्बो में पाई जाती है। ये इधर आपको डायग्राम में दिखाया जा रहा है। आपकी ये जो है बाइसेप से स्टार्ट हो रही है और ये आपके हैंड तक जा रही है, येलोइश कलर में एक लाइन सी। ठीक है, ये बेसिकली फ़नी बोन है। इसका काम क्या होता है, ये स्टिमुलस को एक्टिवेट करती है आपके ग्रे मैटर, यानी कि आपका जो हराम मग्स है, आपका सेंटर नर्वस सिस्टम है आपके ब्रेन के पास नीचे लोअर पार्ट में, वहाँ से आपकी जो फिंगर्स हैं वहाँ तक का ये स्टिमुलस एक्शन परफॉर्म करती है। ठीक है, आपके हैंड की मूवमेंट जो है वो भी इसी के थ्रू परफॉर्म होती है। आपकी जो सेंसेशन है पेन की इन टू फिंगर्स में, ये जो लास्ट वाली थर्ड एंड फोर्थ फिंगर है आपकी, इनकी जो सेंसेशन है वो भी इसी के थ्रू कंट्रोल होती है। ठीक है, तो ये आपको चीज़ पता होनी चाहिए, इसी वजह से इसका नाम फ़नी बोन रखा गया है। ठीक है, वैसे तो आपकी पूरी बॉडी की फंक्शनिंग, पूरे सॉरी हैंड की जो फंक्शनिंग है वो आपकी बोन्स के थ्रू होती है, मूवमेंट वगैरह, लेकिन ये एक ऐसी हमारी बॉडी में नर्व है जो कि आपकी मूवमेंट में भी रोल प्ले करती है। ठीक है, और थर्ड और फोर्थ वाली जो फिंगर है उसका डायरेक्ट इम्पैक्ट आपके माइंड के ऊपर भी जाता है, तो ये आपने बताना है। स्ट्रेस वगैरह की कंडीशन में जो है इसकी ज़्यादा स्टिमुलेशन होती है। इसका नाम जो है अल्नर नर्व है। ट्वेल्थ वन जो क्वेश्चन है वो है कि फूड मेनली डाइजेस्ट कहाँ होती है, तो वो आपने बताना है स्मॉल इंटेस्टाइन में होती है। ठीक है, partially large and large intestine और स्टमक में भी होती है, लेकिन जो मेनली है वो आपकी स्मॉल इंटेस्टाइन में होती है। ये जब हमने डाइजेस्टिव सिस्टम के ऊपर क्वेश्चन किए थे तब भी मैंने ये चीज़ आपको बताई थी, ppsc के past papers के क्वेश्चन जब हम कर रहे थे ईडीएस में। नेक्स्ट आपका जो क्वेश्चन है वो है कि कौन सी ऐसी लेयर है ह्यूमन आई की जो बहुत सेंसिटिव है, तो वो अपर आपकी लेयर है रेटिना जिसे आप बोलते हैं। ये लाइट वगैरह का इम्पैक्ट अपने ऊपर काफ़ी ज़्यादा लेती है। उसके बाद ये एक डिफेक्ट आ गया, ये भी आई वाला जो ऑर्गन है आपका उसी के ऊपर क्वेश्चन है।
और इसमें आपसे पूछा है कि myopia is a defect of human eye, it can be corrected by using which lens. ठीक है, तो वो आपने बताना है कनकेव लेंस के थ्रू जो है हम इसको ठीक कर सकते हैं। अब मायोपिया ये कोई एडवांस्ड टर्म नहीं है आपके लिए, कोई मुश्किल कंसेप्ट नहीं है। ये बेसिकली आई साइट जिसको हम कहते हैं वीक हो जाता है, ये वो कंडीशन है। इसमें क्या होता है कि जो फार सब्जेक्ट्स होते हैं, जो अवे सब्जेक्ट्स होते हैं आपके पास, उनमें ब्लरिंग इफ़ेक्ट आता है। ठीक है, दूर के जो ऑब्जेक्ट्स होते हैं उनमें ब्लरिंग शो होती है और जो आपके नज़दीक वाले पार्ट्स होते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट के, वो इजीली हम उनको सी कर सकते हैं, उनको देख सकते हैं। ठीक है, और इसमें होता क्या है कि ह्यूमन आई का जो पार्ट है लेंस वाला, उसमें ये इधर मैं आपको दिखा देती हूँ, जब लाइट फॉल करती है आपकी रेटिना के ऊपर, आपके लेंस के ऊपर, तो उसकी डायमेंशन चेंज हो जाती है। ठीक है, आई बॉल का साइज़ जो है उसके ऊपर इम्पैक्ट आता है, प्लस आपकी जो नॉर्मल विजन है उसमें फोकल पॉइंट जो है रेटिना का वो ख़राब हो जाता है, वो डिस्टर्ब हो जाता है। ये इधर आपको राइट में जो नज़र आ रही है ये आपकी मायोपिया है। ठीक है, ये आपको नज़र आ रहा है कैसे वो डिस्टॉर्ट हो गया है आपकी लाइट की रे का एंगल। और इधर जो लेफ़्ट में है ये नॉर्मल आपकी आई व्यू है। इधर कुछ डिटेल्स हैं वो आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी आई के ऊपर है। ये अभी देखें आई के ऊपर काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस आए हैं, हार्ट के ऊपर भी दो थे। यस, आई के ऊपर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है circular aperture which appears as a dark spot in the eye is called dash. अभी ये क्या है, ये प्यूपिल है। प्यूपिल अभी अगर आप इधर डायग्राम में देखें तो इधर आपको ये लेटरल व्यू नज़र आ रहा है, फ्रंट से आपको ये नज़र आएगा। ठीक है, लेटरल से जस्ट आपको लेबलिंग इधर दिखाना चाह रही हूँ मैं। तो ये आप देखें इधर लेंस के आगे जो ग्रेश कलर में आपको नज़र आ रहा है, ये ओवल शेप में, ये बेसिकली प्यूपिल है। अगर आम आँख की अगर बात करें, एनाटमी की अगर बात ना करें, मॉर्फोलॉजिकली अगर आप देखना चाहें तो आपकी आई बॉल में जो लेंस है, ठीक है, लेंस जिसकी डिफरेंट कैटेगरीज होती हैं on the basis of your eye colour, उसमें एक डार्क स्पॉट सा आपको सेंटर में नज़र आ रहा होता है, दैट इज़ बेसिकली प्यूपिल। ठीक है, उसके बाहर जो कलर है लेंस का वो डिफरेंट होता है, लेकिन उस कलर के डिफरेंस की वजह से भी आपका जो आई स्पॉट है, डार्क स्पॉट जिसको प्यूपिल कहते हैं, उसके कलर में नज़र आपको डिफरेंस आ सकता है। ठीक है, तो ये आपने जो है वो याद रखना है। सर्कुलर अपर्चर इसको बोलते हैं, डार्क स्पॉट इसको बोला जाता है, और ये फोकल पॉइंट होता है आपके लेंस का।
अभी ये फूड प्रोसेसिंग की बात की जा रही है, उसका करेक्ट ऑर्डर जो है वो आपने बताना है। अभी वो जो ऑर्डर है वो क्या है कि first of all ingestion, digestion, absorption and elimination. ठीक है, फर्स्ट ऑफ ऑल हम खुराक का इंटेक करते हैं, वो आपके स्टमक में चली जाती है, this is known as ingestion. ठीक है, उसके बाद उसकी जो फाइनल उसको किया जाता है, फाइन फॉर्म में लाया जाता है, ब्रेक डाउन उसकी की जाती है और सलाइवा वगैरह ऐड करवाने के बाद डिफरेंट अंदर उसके जूसीज़ वगैरह ऐड करवाए जाते हैं और उसको स्टमक से आगे भेज दिया जाता है। ठीक है, this is known as digestion. ठीक है, उसके बाद क्या होता है, जब आपकी खुराक आपकी स्मॉल इंटेस्टाइन में चली जाती है तो वो आपकी ब्लड में एब्जॉर्ब होना शुरू हो जाती है। यानी कि डाइजेशन में वो आपके स्टमक का इंटरनल जो organs हैं आपके उनका पार्ट बनती है। ठीक है, एब्जॉर्प्शन में जो खुराक है वो आपके ब्लड का पार्ट बनती है। और फाइनली जो चीज़ें आपको चाहिए होती हैं खुराक में से, इसेंशियल न्यूट्रिएंट्स वगैरह, वाटर या फाइबर्स वगैरह, वो रह जाते हैं और जो आपके पास एक्सेसिव मटेरियल होता है, वेस्ट मटेरियल होता है, उसको एलिमिनेट कर दिया जाता है। And elimination is the last stage. तो डाइजेशन और एब्जॉर्प्शन की ये जो सीक्वेंस आपको थर्ड एंड फोर्थ बताई है, इसमें आपने आगे पीछे इनको नहीं करना। नेक्स्ट आपका जो क्वेश्चन है, यस, ये आपके लंग्स के ऊपर है। ठीक है, अभी ये देखें हमारी बॉडी के जितने भी organs हैं उनमें से सबको उन्होंने टच किया है। ठीक है, तो आपने इनको देखना है। Inhaled air passes through which of the following in the last. ठीक है, अभी आपको ये प्रोसेसिंग का पूरा पता होना चाहिए, देन आफ्टर ही आप बताएंगे कि ये ब्रोंक्यूल जो है वो लास्ट स्टेज होती है इनहेल्ड एयर के लिए। ठीक है, यानी कि जो एयर हम अंदर करते हैं इनहेल, वो पहले कहाँ जाती है, आपकी आपकी ट्रेकिया में जाती है। ट्रेकिया बोलते हैं ये सांस वाली नाली को जो आपके हलक से नीचे जाती है आपके लंग्स में। ठीक है, लंग्स जो हैं आपके दो हैं, आपको पता है। ठीक है, अभी जो लंग्स हैं उनके अंदर ब्रोंकाए हैं। ठीक है, यानी कि ब्रोंक्यूल्स इधर आपको लेरिंग्स रीजन में ये साइड पे डायग्राम नज़र आ रही है, छोटे छोटे ये ग्रेप लाइक स्ट्रक्चर्स जो हैं वो आपको नज़र आ रहे हैं क्लस्टर की फॉर्म में। ये बेसिकली क्या है, ये छोटी छोटी एयर पॉकेट्स होती हैं ग्लोब्यूलर, और इन्होंने क्या करना होता है, अपने पास एयर को स्टोर करना होता है। ठीक है, और यहाँ से गुजरने के बाद फिर अगेन एयर वापस चली जाती है, एक्सहेल हो जाती है। ऑक्सीजन जो है वो हम अपनी बॉडी में रख लेते हैं जो कार्बन डाइऑक्साइड होती है या जो गैसेस हमें रिक्वायर नहीं होती हैं उनको हम एक्सहेल कर देते हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि फ़र्स्ट ऑफ ऑल जाती है आपकी ट्रेकिया में, लेरिंग्स में, फेरिंग्स में, आपके लंग्स में, वहाँ पर आपके ब्रोंकाई होते हैं, एल्वियोलाई होते हैं और फाइनली जो है आपके ब्रोंक्यूल्स वगैरह जो हैं वो अपने पास रखने के बाद हवा को फ़िल्टर कर देते हैं। तो ये जितने भी मैंने आपको पार्ट्स इसके बताए हैं ये इम्पोर्टेंट है काफ़ी। अगला जो आपका क्वेश्चन है ये आपके माउथ के ऊपर है, ठीक है। Saliva helps in the digestion of dash. अब आपकी जो ऑप्शंस थी उनमें से स्टार्च वाज बेसिकली करेक्ट। अभी ये आपको ज़हन में चीज़ आ रही होगी कि सलाइवा की बात की जा रही है, जबकि डाइजेशन जो है वो तो स्टमक की, लार्ज इंटेस्टाइन की और मेनली स्मॉल इंटेस्टाइन की फंक्शनिंग है। तो इधर ये स्टार्च का क्या रोल आ गया इधर, तो आपको पता होना चाहिए कि सलाइवा जो है वो डाइजेस्ट नहीं करता, ठीक है। सलाइवा क्या करता है, खुराक को ब्रेकडाउन जो है खुराक की उसको तोड़ने फोड़ने में आ, अपना किरदार अदा करता है। और वो क्या होता है कि सलाइवा के अंदर कुछ इंजाइम्स होते हैं। इंजाइम्स जो हैं वो बेसिकली आपके पास एमाइलेज होता है। ये एमाइलेज काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये भी आप नोट कर लें। एमाइलेज इंजाइम क्या करता है, खुराक को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ देता है और वो फिर इस फॉर्म में आ जाती हैं कि आगे जब खुराक आपके जाती है स्टमक में तो वो इजीली डाइजेस्ट हो जाती है। अब वो खुराक का कौन सा हिस्सा है जो कि एमाइलेज इंजाइम उसको तोड़ता है, वो है स्टार्च, ठीक है। तो ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए। सलाइवा इनडायरेक्टली डाइजेशन में रोल प्ले करता है किसकी, स्टार्च की। नेक्स्ट वन जो क्वेश्चन है ये बेसिकली न्यूरॉन्स के ऊपर है, ठीक है। यानी कि आपका जो ब्रेन ब्रेन का इधर वर्ड इस्तेमाल हुआ है, अभी ये देखिए ब्रेन के ऊपर भी एक क्वेश्चन आ गया। कहते हैं कि motor neurons relay messages with brain and dash, ठीक है। मोटर न्यूरॉन्स जो हैं वो अपना रोल प्ले करती हैं किसके साथ मिलकर, वो आपने बताना है कि ब्रेन के साथ मिलकर अपनी फंक्शनिंग जो है वो परफॉर्म करती हैं और उसके अलावा इफ़ेक्टर्स जो हैं वो भी अपना रोल प्ले करते हैं। अच्छा, अभी इधर मैं आपको एक चीज़ बता देती हूँ कि आपका जो नर्वस सिस्टम होता है, नर्वस सिस्टम में आ जाते हैं आपके effectors, neurons, acceptors, central nervous system and brain, ठीक है। इन सबको आप गूगल कर लीजिएगा, इनकी डेफिनेशंस जो हैं वो आपको पता होनी चाहिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं ये आपके लिए।
ठीक है। और जैसा कि ये अभी स्क्रीनिंग टेस्ट आपका स्टार्ट हो रहा है तो उसके हिसाब से आपको ये जितने भी क्वेश्चंस हैं इनकी डायमेंशंस बताई जाती हैं, इनको बहुत कीनली ऑब्ज़र्व करने की ज़रूरत है, ठीक है, क्योंकि वो स्क्रीनिंग टेस्ट है और उसमें आई थिंक सो कि बहुत जो है ना वो ट्रिकी किस्म के क्वेश्चंस जो हैं वो भी पूछे जाएंगे, ठीक है। इनको भी आपने करना है, जो एडीएस का आपको करवाया जा रहा है वो भी आपने करना है, और इनके अंदर जो एडिशनल चीज़ें मैं आपको ऐड करवाती हूँ वो भी आप कर लिया करें जी। तो आपके जो इफ़ेक्टर्स होते हैं ये बेसिकली जो स्टिमुलस होता है आपकी बॉडी में, आपकी स्किन में, उसको आ, ये करवाते हैं, ठीक है, रिस्पॉन्स शो करवाते हैं जो इफ़ेक्टर्स होते हैं। न्यूरॉन्स क्या होती हैं, न्यूरॉन्स इनसे स्टिमुलस को लेती हैं, मैसेज को लेती हैं और जाके एक्सेप्टर्स को देती हैं। अभी जो एक्सेप्टर्स हैं वो आपका ग्रे मैटर यानी कि आपका जो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट है उसको प्रोवाइड करती हैं। फिर हमें पता चलता है कि अगर किसी बॉडी पार्ट में कहीं पे इंजरी आई है तो वहाँ पेन होनी चाहिए, अगर कहीं पे बर्निंग हो गई है तो वहाँ बर्निंग सेंसेशन होनी चाहिए। तो ये इफ़ेक्टर्स जो हैं ये वो रोल प्ले करते हैं। अभी ये जो इन्होंने फंक्शनिंग इधर बनाई हुई है इसमें कौन सी न्यूरॉन रोल प्ले करती है जो कि आपके इफ़ेक्टर्स के साथ और ब्रेन के साथ लिंक कर रही होती है, वो है बेसिकली मोटर न्यूरॉन, ठीक है। इफ़ेक्टर्स ने आपके न्यूरॉन को, और न्यूरॉन कौन से हैं इधर, मोटर न्यूरॉन्स। न्यूरॉन्स ने आगे से एक्सेप्टर्स को, एक्सेप्टर्स ने आगे से सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट को और आपके ब्रेन को मैसेज देना है, और फिर आपको आगे से जो आपका रिएक्शन है, ये पिछला सारा एक्शन था, अभी जो आगे आपको पेन होनी है, आपको बर्निंग सेंसेशन होनी है, that will be basically your reaction. Yes, आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है ये मैं आपको पीछे बता चुकी हूँ। एवरेज हार्ट बीट रेट जो है एक मिनट में वो नॉर्मल जो ह्यूमन बीइंग्स हैं उनमें सेवेंटी टू होता है। अगर सेवेंटी टू से ऊपर चला जाता है तो ये जो है वो ठीक नहीं है, ठीक है। वैसे जो ये नॉर्मली अगर देखा जाए बाय इंडिविजुअल तो ये seventy three, seventy four, seventy five तक जो है वो रहता है, यानी कि सेवेंटी वन टू सेवेंटी फाइव तक रहता है। सेवेंटी फाइव से जब ये ऊपर चला जाता है then tachycardia can occurs. अगला जो क्वेश्चन है ये भी देखिए क्वेश्चन रिपीट हुआ है और इस क्वेश्चन में आपसे फिर अगेन पूछा गया है कि light sensitive layer made of specialized nerve cells, rods and cones is known as dash, ठीक है। तो वो आपने बताना है रेटिना, पीछे हम डिस्कस कर चुके हैं। अभी ये देखें लाइट सेंसिटिव लेयर के साथ उन्होंने दो तीन वर्ड्स जो हैं वो एडिशनली मिला के पूछ लिए हैं, ठीक है, चीज़ वही थी। तो इस तरीके से आई के ऊपर बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आए हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें सारी आपने करनी है।
नेक्स्ट जो होगा लेक्चर उसमें इंशाअल्लाह ताला हम सोलर सिस्टम के कुछ क्वेश्चंस हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, उनको डिस्कस करेंगे। आपके CSS के पास पेपर्स में से क्वेश्चंस जो हैं वो उनको लिया जाएगा और उनको हम डिस्कस करेंगे। होप सो आपको organs वाले टॉपिक की समझ लग गई होगी और इसी के साथ आपका जो लेक्चर है वो कंप्लीट होता है। ब्राइट स्पार्क CSS अकेडमी के यूट्यूब चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें ताकि न्यू आने वाली जितनी भी अपडेट्स हैं वो आपको मिल सकें। अल्लाह।